दोस्तों फिर से स्वागत है आपके एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Vivo Y53s में screenshot kaise le सकते हैं। तो screenshot की फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ। थ्री फिंगर screenshot के लिए अलग से वीडियो बना रखी है, चैनल पे जाके देख लेंगे। और यहाँ पे दूसरी तरीके के screenshot के बारे में बताऊँगी। तो यहाँ पे आपको जब स्क्रॉल डाउन करेंगे एस कैप्चर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। एस कैप्चर पे आपको ऐसे दबा के रखना है तो यहाँ पे फुल सेटिंग आपकी ओपन हो जाएगी। तो थ्री फिंगर वाला ये वाला है, अगर ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेंगे तो थ्री फिंगर से screenshot आ जाएगा। long screenshot लेने के लिए आपको यहाँ पे आ, कोई ऐसा एरिया सेलेक्ट करना होगा जहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल कर सकें, तो वहाँ पे long screenshot आता रहता है आपका। वो भी अभी बता देती हूँ मैं आपको। जब आप स्क्रॉल करेंगे इंस्ट्रक्शंस आएगा, आप इस पर क्लिक करके ऐसे करके ओपन कर लेंगे तो यहाँ पे आप long screenshot ले सकते हैं इस पर क्लिक करके, ठीक है। और यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि आप इस इस टाइप के ले सकते हैं screenshot. तो आपको यहाँ पे ऐसे टच करेंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे रिकॉर्ड एनिमेशन भी कर सकते हैं इस टाइप का, और ओके करेंगे तो यहाँ पे एनिमेशन आपका रिकॉर्ड हो जाएगा पंद्रह सेकंड का। यहाँ पे आप प्ले कर देंगे तो यहाँ पे जो भी होगा तो इतने ही एरिया का एनिमेशन आपका रिकॉर्ड हो जाएगा। और यहाँ पे आप क्लिक करके इसको बंद कर लेंगे और यहाँ पे आपको गैलरी में देखने को मिलेगा इस टाइप से। ये एनिमेशन है आपका, आप देख सकते हैं। इस टाइप से आप अपना खुद का एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे दोबारा से क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये वाला मैंने बता दिया है। और यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग आ जाती है आपकी, और यहाँ पे long screenshot आ जाता है। तो long screenshot और रेक्टेंगुलर screenshot, और ये वाला मैं पहले यहाँ से शुरू कर देती हूँ। funny screenshot यहाँ से आप ले सकते हैं। मान लीजिए शेप screenshot लेना है तो यहाँ पे आप इस टाइप का शेप बना सकते हैं और इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो इतना ही screenshot आएगा। मान लीजिए इसको हार्ट बनाना है और यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे तो ये सेव हो जाएगा। और अगर दूसरा funny सा लेना है तो इसके लिए दूसरा मैं ले लेती हूँ। मान लीजिए ये वाला लेना है, या फिर ऐसे स्लाइड करके आप ले सकते हैं screenshot किसी की फ़ोटो वगैरह का भी। और यहाँ पे लेसो वाले पे आपको इस टाइप का शेप बन अगर आप बना देंगे, क्रिएट कर देंगे तो इतने ही एरिया का screenshot आएगा। सेव पे क्लिक कर देंगे। और एक और आ जाता है funny में ही, ये वाला आ जाता है doodle screenshot. यहाँ पे आप जितने एरिया को इस टाइप से स्क्रैच करेंगे उतने ही एरिया का screenshot आएगा, बाकी एरिया का screenshot नहीं आएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इतना एरिया सेलेक्ट किया और यहाँ पे सेव पे क्लिक करूँगी, इतने एरिया का screenshot आ जाएगा। और, और भी ऑप्शन मैं आपको बता देती हूँ, रेक्टेंगुलर screenshot, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रेक्टेंगुलर screenshot आ जाता है। तो इस टाइप से आप टच करके रखेंगे और यहाँ पे आप इसको जितना एरिया ऐसे खींच के screenshot लेना चाहते हैं इतना ही एरिया का screenshot आएगा। सेव पे क्लिक कर देंगे, इस टाइप का आ जाएगा।
और यहाँ पे long screenshot मैं आपको बता देती हूँ। long screenshot आपका आ जाता है यहाँ पे, इस पे तो नहीं आएगा, लेकिन अगर आप यहाँ पे जैसे कि गूगल वगैरह ओपन कर लेते हैं तो गूगल यहाँ पे स्क्रॉल हो सकता है, तो यहाँ पे long screenshot आपका अच्छा काम करता है। तो यहाँ पे स्क्रॉल करके आप long screenshot पे जैसे क्लिक करेंगे तो इस टाइप से लोड होगा और यहाँ पे आपका इस टाइप से जितना स्क्रॉल करेंगे उतना ये screenshot होता रहेगा। अब इतना लेना है मेरे को तो यहाँ पे लाके मैं छोड़ दूँगी और सेव पे क्लिक कर दूँगी, तो screenshot आपका आ चुका है। अब मैं सारे दिखा देती हूँ आपको गैलरी में। तो गैलरी में screenshot के सेक्शन पे चले जाएंगे, आप देख सकते हैं कि ये रहा long screenshot. इस टाइप से आप इसको देख सकते हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि ये long screenshot है और ये आपका रेक्टेंगुलर screenshot, ये लेसो हो गया और ये शेप हो गया और ये आपका इस टाइप का funny screenshot हो गया और ये आपका वो है गिफी है जो मैंने दिखाया था आपको। तो इस टाइप से आप यहाँ पे फुल सेटिंग कर सकते हैं screenshot की। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए गाइस मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।